दोस्तो कि आपने कभी सोचा है कि जितने भी स्टार्स हैं उन सब का कलर को कैसे पता लगा जाता है वेल गाईज एस्टोनोमी में एक्टर्म होता है जिसका नाम है एस्टार डाइगराम जो रीपर जैंस करता है स्टार्स की कलर को एकारडिंग टू देर सर्फेस टेंपरेचर दोस्तो यह है एस्टार डागराम यहां आप देख सकते हैं कि अगर किसी स्टार्स की सर्फेस टेंपरेचर 3000 कल्विन है तो उसकी कलर रेड होगा 4000 Kelvin वाले और एंग 6000 Kelvin वाले स्टार्स येलो और 10,000 Kelvin वाइट और और more than 25,000 Kelvin से ज्यादा वाले स्टार्स ब्लू होते हैं जो कि सबसे ज्यादा चमकिले होते हैं दोस्तो हमारे सन की सरफेस चेंपरेचर लगबग 6000 Kelvin है यानी ये एक येलो स्टार है और नाइट स्काई में सबसे चमकीला ताड़ा है सिरियस ए जिसकी सर्फस टेंपरेचर लगबग 10,000 केलिविन है यानि ये एक वाइट स्टार्स है और दोस्तों इस इनिवर्स में जितनी भी स्टार्स है बड़े वो रेड जायंट भी होते हैं उनकी सर्फस टेंपरेचर जाइट में होते हैं